नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है पाँच फरवरी शनिवार दोपहर सवा बारह बजे राजस्थान की दस बड़ी खबरें। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेशवासियों को बसंत पंचमी की शुभकामनाएं दी हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि मां सरस्वती की उपासना का ये पर्व शिक्षा के माध्यम से सदैव उन्नति के पथ पर अग्रसर रहने की प्रेरणा देता है। ये जीवन में उल्लास, उमंग और उत्साह का पर्व है। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस अवसर पर हम सभी देश प्रदेश की उन्नति में सक्रिय भागीदारी निभाने का संकल्प लें। दसवीं बारहवीं परीक्षा में पचहत्तर प्रतिशत से अधिक अंक पाने वाली बालिकाओं के गार्गी पुरस्कार पर कोरोना ने ग्रहण लगा दिया है। बसंत पंचमी पर मिलने वाला ये पुरस्कार इस बार नहीं मिलेगा। अभी तक विभाग ने ना तो इसके लिए कोई जानकारी मांगी है और ना ही उसको कोई निर्देश दिए हैं। शनिवार को बसंत पंचमी मनाया जा रहा है, लेकिन इस दिन होने वाला पुरस्कार समारोह आयोजित नहीं होगा। कोटा में हर साल बसंत पंचमी के दिन जिला स्तरीय समारोह आयोजित होता था। समारोह तो आयोजित नहीं होगा, लेकिन छात्राओं को पुरस्कार मिलेगा या नहीं, इसे लेकर भी अभी कंफ्यूजन ही है। राज्य की गहलोत सरकार भले ही विकास के लंबे चौड़े दावे कर रही हो, लेकिन गांव की स्थिति बहुत खराब है। विकास कार्य ठप है। लोगों के जन्म मृत्यु, विवाह प्रमाण पत्र, पेंशन सत्यापन, एनओसी और राशन कार्ड जैसे छोटे छोटे काम भी नहीं हो रहे हैं, क्योंकि ग्राम विकास अधिकारी मिलते ही नहीं हैं। दूसरे ग्राम पंचायत में काम होने के नाम पर गायब रहते हैं। भरतपुर जिले की 400 ग्राम पंचायतों का जिम्मा सिर्फ 224 वीडियो पर है, यानी प्रत्येक के पास दो से अधिक पंचायतों का अतिरिक्त कार्यभार है। अंतर्राष्ट्रीय मापदंडों से तैयार किया गया हमारा अजमेर जिले का किशनगढ़ एयरपोर्ट जयपुर की टक्कर का एयरपोर्ट बन सकता है। इसे राज्य के दूसरे अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के तौर पर तैयार किया जा सकता है। इसकी सबसे बड़ी वजह हमारे पास पर्याप्त जमीन है और आसपास खाली क्षेत्र है, यानी रिहायशी इलाका नहीं है। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण भी जयपुर एयरपोर्ट के विस्तार की संभावनाओं से इनकार कर चुका है। किशनगढ़ एयरपोर्ट को इसके विकल्प के तौर पर देखा जा रहा है। प्राधिकरण की भी इस पर नजर है। गहलोत सरकार सहकारिता चुनाव में लगातार दो बार से अधिक लड़ने पर रोक की बाध्यता खत्म करने जा रही है। सहकारिता से जुड़े विषयों के लिए गठित मंत्रिमंडल उप समिति की रिपोर्ट पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सहकारी समितियों के चुनाव 2001 के कानून के अनुसार करवाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। अब इस फैसले को कैबिनेट से पास कराकर विधानसभा में संशोधन प्रस्ताव लाया जाएगा। हालांकि बजट सत्र में इसकी संभावना कम है। इससे पहले गहलोत सरकार ने सहकारी समितियों में विधायक और मंत्रियों के चुनाव लड़ने से रोकने का प्रतिबंध भी हटाया था। सरकार की ओर से कन्या भ्रूण हत्या और जांच रोकने के दावे फेल साबित हो रहे हैं। अधिकारियों की लापरवाही तो देखिए, वर्ष 2021 में जयपुर, अजमेर, जोधपुर, उदयपुर, बीकानेर, कोटा, अलवर, श्रीगंगानगर, दौसा, झालावाड़, जालौर समेत 20 जिलों में छह सौ इक्यासी सोनोग्राफी सेंटर्स का एक भी निरीक्षण तक नहीं हुआ। अकेले जयपुर के तीन सौ सत्ताईस सेंटर्स में जयपुर प्रथम के दो सौ सतासठ और सेकंड के 60 सेंटर शामिल हैं। जयपुर में सोनोग्राफी सेंटर्स के निरीक्षण करने के लिए सीएमएचओ को जिम्मेदारी दे रखी है।
जेसीटीएसएल के अफसर तो बसों में हो रहे राजस्व रिसाव को रोकने में नाकाम हो ही रहे हैं। अब बसों की मॉनिटरिंग और रखरखाव के लिए लगाए गए संविदा के अफसर भी जेसीटीएसएल को आए दिन घाटे में पहुंचाने में लगे हैं। संविदा के अफसर अवकाश पर रहने के बाद बैकडेट में हस्ताक्षर कर वेतन उठाकर जेसीटीएसएल को चपत लगा रहे हैं। मामला जयपुर में आगरा रोड स्थित बगराना डिपो मैनेजर मनोहर लाल शर्मा का है। शर्मा रोडवेज से सेवानिवृत्त होने के बाद कुछ महीने पहले ही जेसीटीएसएल में मैनेजर के पद पर लगे हैं। अपनी छवि बदलने, लोगों में विश्वास बढ़ाने के लिए प्रदेश की पुलिस अब युवाओं के जरिए समाज में मेलजोल बढ़ाएगी। इसके लिए पुलिस मुख्यालय ने पहली बार युवाओं को पुलिस की कार्यप्रणाली समझाने और सतत सुधार के लिए सुझाव लेने का क्रम शुरू किया है। पहले चरण में पायलट प्रोजेक्ट के तहत इंजीनियरिंग व लॉ के आठ आठ छात्रों को चुना है। इन्हें दो माह का प्रशिक्षण दे रही है। जयपुर में बीसलपुर पेयजल सिस्टम मेंटेनेंस के लिए जलदाय विभाग ने 20 लाख लोगों का पानी 24 घंटे के लिए बंद कर दिया है। अब रविवार सुबह ही बीसलपुर से जुड़े इलाकों में पेयजल सप्लाई होगी। मेंटेनेंस के लिए जलदाय विभाग दो प्राइवेट कंपनियों को सालाना 13 करोड़ का पेमेंट कर रहा है। इसके बावजूद करीब एक साल में चौथी बार बड़ी पेयजल कटौती हो रही है। इससे पहले दिसंबर 2020, मई 2021 और नवंबर 2021 में भी लोगों को 24 घंटे तक पानी नहीं मिल पाया था। राजस्थान में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। विद्युत विभाग में 1512 पदों पर टेक्निकल हेल्पर की भर्ती निकली है। 18 से 28 साल की उम्र तक के दसवीं पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे। आवेदन की प्रक्रिया 9 फरवरी से शुरू होगी, जो 28 फरवरी की रात 12 बजे तक चलेगी। इससे पहले भर्ती के लिए प्री परीक्षा का सिलेबस जारी कर दिया गया है। जयपुर डिस्कॉम द्वारा जारी सिलेबस के अनुसार प्री एग्जाम 100 नंबर का होगा। इसमें सामान्य ज्ञान और तकनीकी जानकारी से जुड़े 100 सवालों को पूछा जाएगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।